राजसी लगतिये वस्तू इसके पीछे यूगों से जुड़ी हुई एक परंपरा छीपी है। इसको तमिल में सेंगोल कहा जाता है और इस सब्द का अर्थ संपदा से संपन और अित्यासिक है। आज मैं आप सभी को इसको साजा करने के लिए यहाँ पर उपस्तित हुआ हूँ। यह एक हमारी बहुत पुरानी सब्देता से जुड़ी भी प्रता है जिसकी गहरी जड़े देश की परंपराओं में समाही थे। आजादी के अमरूत महोसव में प्रधान मंत्री जी ने जो कुछ लक्स तै किये थे। उसमें एक लक्स हमारी अित्यासित परंपराओं का सन्मान और उसका प्नजागरण भी था। यह सेंगोल उसी लक्स की परिपूर्ती के लिए आज मैं आपके सामने इसकी इंफरमिशन को लेकर आया हूँ। यह गटना जुड़ी है आजादी की क्षण के साथ 14 अगस्त 1947 की रात को एक बहुत महेत्यासिक और अनोखी गटना ने आकार लिया था। जिसकी 75 साल के बाद अद्देश के अधिकांस नागरीकों को जानकारी नहीं है। यह सेंगोल जो अभी आपने स्क्रीन पर देखा था। उसने हमारे इतियास में एक अहम भूमी का निभाई है। और इस एंगोल अंगरे जो से भारतियों के साथ सत्ता के हस्तान तरण का एक प्रतिक बना था। इस गटना के अधियासिक महतों को जानने के बाद आप सभी को आस्चरिय होगा कि इतने सालों तक यह हमारे सामने क्यों नहीं आई। जब इसकी जानकारी प्रदानमंत्री जी को मिली इस पर गहराई से विचार करने के बाद प्रदानमंत्री जी ने इसकी गहन जाच के आदेश दिये और फिर नेने लिया कि गवरोमई प्रसंग को दुरूत आरे के समान परंपराओं के दुरूत आरे के समान देश के सामने रखना चाहिए इसलिए हमारे नए संसत भवन के लोकारपण के दिन को चुना गया अब मैं थोड़ा इस गटना के बाद में आपको बताऊंगा 14 अगस्त 1947 की रात को लगबग 10 बचकर 45 मिनिट पर पंडित जवालाल जी के ने विशेश रूप से तमिल नाडू से आये हुए अधिनम से सेंगोल को स्विकार किया था उन्होंने इसे अंग्रेजो से भारत को सत्ता प्राप्त करने के प्रतीक के रूप में पूर्ण वीदी विधान के साथ स्विकार किया था पंडित नेरू ने 14 अगस की राद को अपने निवास पर कई नेताओं की उपस्तिती में सेंगोल स्विकार करकर सत्ता के हस्तान तरण की प्रक्रिया को एक प्रकार से पूरा किया था